नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज इस वीडियो में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कीम को कवर करेंगे, cmelevatescheme. इसके तीन की फीचर्स है एम्प्लॉयमेंट, एंगेजमेंट और एम्पावरमेंट। ये meghalaya के गवर्नमेंट के द्वारा शुरू की गई है। meghalaya में इसका एम है एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देना। किस प्रकार से एंटरप्रेन्योरशिप को ये बढ़ावा देगा, किस प्रकार से meghalaya के जो एस्पायरिंग एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको ये मदद करने वाला है, इसको विस्तार से हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। Politics, economy, GK, geography, science, environment and ecology की तमाम वीडियोस को देखने के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, ये है हमारा भारत। भारत के नॉर्थ ईस्ट में ये आता है meghalaya. यहाँ पे है meghalaya, इसको मैंने एक अलग मैप में भी दर्शाया है ताकि आप इसे अच्छे से देख सकें। meghalaya के मुख्यमंत्री कॉनराड के सांगमा जी ने अभी हाल ही में meghalaya के शिलोंग में एक नई स्कीम की शुरुआत की जिसका नाम है cmelevateprogram. इस प्रोग्राम का एम है meghalaya में एंटरप्रेन्योरशिप को प्रमोट करना, इसके साथ साथ एम्प्लॉयमेंट को बूस्ट करना और ज़्यादा लोगों को, युवाओं को एम्प्लॉयमेंट देना, और इसके साथ साथ जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है उसको ड्राइव करना, उसको आगे बढ़ाना। cmelevateprogram जो है ये फोस्टर करता है इनोवेशन को और सेल्फ रिलायंस को, कि हमारे जो युवा हैं वो इनोवेशन करें और सेल्फ रिलायंट बने, अपने ऊपर डिपेंडेंट बने, राइट। मतलब वो अपने बिजनेस शुरू करें, वो जॉब क्रिएटर्स बने, जॉब गिवर्स बने। तो इसके लिए ये इनोवेशन और सेल्फ रिलायंस को फोस्टर करता है ताकि जो एंटरप्रेन्योरशिप की अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको क्रिएट किया जा सके। इस प्रोग्राम के तहत ऐसा एस्टिमेट लगाया जा रहा है कि 20,000 से ज़्यादा लोगों को नौकरियाँ मिलने वाली हैं अलग अलग सेक्टर्स में अगले 3 साल में। अब यहाँ इस स्कीम के लिए meghalaya की गवर्नमेंट ने अप्रॉक्सीमेटली 300 करोड़ रुपए के जो इन्वेस्टमेंट है वो करी है। ये cmelevateprogram जो है ये तीन की ऑब्जेक्टिव्स के ऊपर फोकस करता है। सबसे पहले आता है एम्प्लॉयमेंट, फिर आता है इंगेजमेंट और तीसरा आता है एम्पावरमेंट। चलिए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले इंगेजमेंट, यहाँ पे ये इनकरेज करेगा एक्टिव इन्वॉल्वमेंट meghalaya के युवाओं की कि वो ज़्यादा से ज़्यादा एंटरप्रेन्योरशिप को चूज़ करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपना आइडियाज़ लेकर आएँ, गवर्नमेंट उनको मदद करेगी और वो एंटरप्रेन्योर बने। तो इस प्रकार से ये आया पहला फोकस जो है इंगेजमेंट, किसकी? युवाओं की, यूथ की ज़्यादा से ज़्यादा इंगेजमेंट हो, एक्टिव इन्वॉल्वमेंट हो इस पूरे प्रोग्राम में। फिर आता है एम्प्लॉयमेंट। तो इस स्कीम के तहत सब्सटेंशियल जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी क्रिएट की जाएंगी meghalaya के युवाओं के लिए। और तीसरा आता है एम्पावरमेंट। तो यहाँ पे इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट जो है उसे भी काफ़ी मदद मिलेगी, उसे भी काफ़ी फैसिलिटेशन मिलेगी, क्योंकि ऑब्वियसली जब यूथ जो है वो एम्पावर बनेगा, यूथ जो है वो एंटरप्रेन्योर बनेगा, उनको जॉब्स मिलेंगी, तो वहाँ से जो स्टेट की इकोनॉमिक ग्रोथ है और डेवलपमेंट है उसे भी फैसिलिटेशन मिलेगी। तो यहाँ जितने भी एस्पायरिंग एंटरप्रेन्योर्स हैं, यानी कि वो यूथ जो कि एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं, उनको एम्पावर करने के लिए, सशक्त करने के लिए और इस पूरे के पूरे एंटरप्रेन्योर बनने के जर्नी में रिस्क लेने पड़ते हैं। आप सब जानते हैं कि एक बिजनेसमैन को या एक इंडस्ट्रियलिस्ट को काफ़ी रिस्क लेने पड़ते हैं। तो उन रिस्क को मिटिगेट करने के लिए, यानी जो क्रेडिट रिस्क है, खासकर जो मॉनेटरी रिस्क है ना, सबसे बड़ा रिस्क तो मॉनेटरी का ही होता है कि हमने धंधे में पैसा लगाया है, क्या पता वो चलेगा नहीं चलेगा।
तो इनको मिटिगेट करने के लिए जो गवर्नमेंट है उसने स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप करी है कई पब्लिक सेक्टर बैंक्स और प्राइवेट सेक्टर बैंक्स के साथ। तो ये जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है ये फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करेगी। कितनी, अब देखिए डिपेंड करता है प्रोजेक्ट के ऊपर। तो ये जो फाइनेंशियल सपोर्ट है ये रेंज करेगी 35% टू 75%। अब ये डिपेंड करता है कि आपका कौन सा प्रोजेक्ट है, जैसे मैंने पहले भी कहा, तो जिस हिसाब से प्रोजेक्ट होगा उस हिसाब से ये 35% से लेकर तो 75% तक की जो प्रोजेक्ट कॉस्ट है उसको फाइनेंशियल सपोर्ट यहाँ पे प्रोवाइड होने वाली है। जैसे मान लो कि एक बिज़नेस में आपने सौ रुपये लगाया तो 35 से 75 पचहत्तर तक के बीच की जो फाइनेंशियल सपोर्ट है वो इसमें आपको मिलेगी। तो ये जो फाइनेंशियल बैकिंग मिल रही है युवाओं को, इससे ये जो प्रोग्राम है इसको सक्सेसफुल बनने में काफ़ी मदद मिलने वाली है। CM Elevate Program जो है इसमें अप्रॉक्सीमेटली 700 तो डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होने वाली हैं और बाकी इनडायरेक्ट तो होंगी ही होंगी। अब देखिए जो प्रोग्राम है ये काफ़ी अलग अलग सेक्टर्स और डिपार्टमेंट्स में अपना काम करेगा। तो यहाँ पे दो डिपार्टमेंट्स काफ़ी मुख्य होंगे, एक तो है टूरिज्म। टूरिज्म पर कई ऐसी स्कीम्स हैं जैसे कि the green villa scheme, motor home Meghalaya scheme, home stay scheme और प्राइम टूरिज्म व्हीकल स्कीम। इन स्कीम्स के तहत अगर कोई व्यक्ति अपनी एंटरप्रेन्योरशिप की जर्नी को शुरू करना चाहता है तो वहाँ पे उस व्यक्ति को, उस युवा को CM Elevate Program के तहत फाइनेंशियल सपोर्ट मिलने वाली है। फिर आता है एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर में यहाँ पे प्रमोट किया जाएगा पॉली हाउस की स्टैब्लिशमेंट। आप सब जानते हैं पॉली हाउस क्या होते हैं। तो जो भी व्यक्ति पॉली हाउस को इस्टेब्लिश करना चाहता है वो भी CM Elevate Program के तहत फाइनेंशियल सपोर्ट ले सकता है। यहाँ पे इनकरेज किया जाएगा cultivation of high value vegetables, यानी उस प्रकार के वेजिटेबल्स जिनकी मांग ज़्यादा है और जिनमें मुनाफा ज़्यादा होता है, प्रॉफिट ज़्यादा होता है। इसके साथ साथ ये इनकरेज करेगा फ्लोरिकल्चर क्रॉप्स को, जो फ्लोरिकल्चर क्रॉप्स होती हैं उनको ये इनकरेज करेगा। तो इन दोनों चीज़ों के ऊपर हाई वैल्यू वेजिटेबल्स और फ्लोरिकल्चर क्रॉप्स, इन पर पॉली हाउसेस को इस्टेब्लिश किया जाए, ये स्कीम यहाँ इस चीज़ को प्रमोट करने वाली है एग्रीकल्चर में। और जब भी कोई पॉली हाउस लगाएगा तो उसे 50% फाइनेंशियल एड जो है वो मिलेगी CM Elevate Program के तहत। अब यहाँ पर एक नोटवर्दी फीचर ये है कि जो CM Elevate Program है ये काफ़ी user friendly application process provide करता है। किस प्रकार से ये एप्लीकेशन प्रोसेस काफ़ी यूज़र फ्रेंडली है, देखिए यहाँ पर आपको एक पोर्टल मिलेगा, उस पोर्टल में जाके आपको अलग अलग स्कीम्स मिल जाएंगी और उनका जो सपोर्ट मैकेनिज्म है वो भी मिल जाएगा। इसमें आपको कहीं यहाँ वहाँ नहीं जाना पड़ेगा, अलग अलग वेबसाइट्स में नहीं जाना पड़ेगा, अलग अलग लोगों के पास नहीं जाना पड़ेगा, सीधे आप इस पोर्टल में जा सकते हैं। इस पोर्टल में आपको सारी स्कीम्स मिल जाएंगी और उनका जो सपोर्ट मैकेनिज्म है वो भी मिल जाएगा। तो ये जो भी एस्पायरिंग बिजनेस ओनर है, यानी एस्पायरिंग मतलब जिसकी एस्पिरेशन है कि वो अपना बिजनेस करना चाहता है, तो जो भी एस्पायरिंग बिजनेस ओनर होगा उसको काफ़ी सीमलेस और काफ़ी एफिशिएंट एक्सपीरियंस उसे मिलने वाला है। उसको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, कहीं यहाँ वहाँ दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। सीधे वो एक पोर्टल में जाए, वहाँ पे जो भी स्कीम के तहत वो अपनी एंटरप्रेन्योरशिप जर्नी शुरू करना चाहता है उस स्कीम के बारे में वहाँ पे पढ़े और उसका जो सपोर्ट मैकेनिज्म है उसको पढ़े और उस हिसाब से अपना माइंड बनाए और फिर उसके ऊपर अपना हार्ड वर्क करे, काम करे। तो ये था दोस्तों CM Elevate Program. I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा।
Politics, economy, GK, geography, science, environment and ecology की तमाम वीडियोस को देखने के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा और gk currentaffairs की ऐसी वीडियोस को देखने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।